Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika और आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PT 365 जो कि हमारी Environment की है। तो पहले चलिए कंटेंट देख लेते हैं कि कितने टॉपिक्स हम लोग आज तक कंप्लीट कर चुके हैं, तो इससे आप लोग का अंदाज़ा होगा कि कितना पढ़ना बाकी है और कितना हम लोग पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे हम लोग जितने भी टाइगर रिजर्व्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जितने भी न्यूज़ में थे उसको तो हम लोग कवर कर चुके हैं। आज हम लोग कवर करने वाले एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इससे एक क्वेश्चन तो आपकी डिफाइंड है, यानी कि आप लोग समझ लीजिए कि इस, इस टॉपिक से तो एक क्वेश्चन आना ही है। और जितने भी new species flora and fauna जो यहाँ पे एक साल में आपका डिस्कवर्ड होता है, कुछ न्यू ये देखा जाता है, तो इन सारे से जो है ना एक बार UPSC क्वेश्चन पूछ लेती है। अभी ये ट्रेंड चलते आ रही है ती-, पिछले 3-4 साल से आप देखोगे ना तो एक ऐसी यूनिक सा नाम रख देंगे और पूछेंगे कि ये क्या है। तो कई बार ऐसा देखा जाता है कि वो न्यू प्लांट होते हैं या फिर कहीं की न्यू स्पीसीज होती है, तो इसको आप लोग थोड़ा ध्यान में रखिएगा। ओके, अब आएंगे उसके बाद क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज़ जो हमारे कंट्री में है, क्योंकि जब सबसे ज़्यादा फोकस इसी पे किया जाता है और इसके लिए आपको अवेयरनेस भी होनी चाहिए। नेक्स्ट आने वाले हैं हम लोग फॉरेस्ट में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाली है, क्योंकि आपको पता है कि Environment में अगर कुछ इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Environment तो पूरी की पूरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर उसमें भी आप लोग समझना चाहो कि कुछ इंपॉर्टेंट है तो ये फॉरेस्ट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप लोग नहीं छोड़ सकते। एक पल के लिए आप लोग एयर पॉल्यूशन को भी छोड़ सकते हो, पता है क्यों? क्योंकि एयर पॉल्यूशन क्या होता है ना कि UPSC जानते हैं कि बच्चे पूरा रट के आएंगे, एयर पॉल्यूशन का हर एक स्कीम रट के आएंगे और हर एक प्रोग्राम रट के आएंगे, सरकार क्या कर रही है नहीं कर रही है, ये सारी चीज़ें रट के आएंगे। तो क्या करते हैं ना कभी-कभी कि इसको स्किप मार देते हैं, ठीक है। UPSC ऐसा खेल खेलती है कि जिस पे सबसे ज़्यादा फोकस होता है बच्चों की उसको छोड़ देते हैं और जिस पे नहीं फोकस होता है उस पे पकड़ते हैं। और ये फॉरेस्ट तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक भी है, क्वेश्चंस भी इतना घुमा घुमा के पूछते हैं कि आप लोग भी घूम जाते हो। तो कोई नहीं, चलिए इसमें डिटेल में पढ़ेंगे और सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग क्लियर भी करेंगे। फिर यहाँ पे United Nation Convention to Combat Desertification से बाकी हम लोग देखेंगे कि आज कितना हम लोग कंप्लीट कर पाते हैं। ओके, तो एक बार पूरी कंटेंट देख लीजिए, अभी इतनी टॉपिक्स और बाकी है, कोई ना, आप लोग आराम से पढ़ते रहिए और आप लोग की जो है जितनी भी टॉपिक है वो सब यहाँ पे कंप्लीट हो ही जाएगी। लेकिन स्टार्ट करने से पहले जो लास्ट लेसन में कुछ क्वेश्चंस पूछी थी उसके आंसर बता देती हूँ, और आज भी आप लोग के लिए कुछ फ्रेश क्वेश्चंस है जिसकी आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देनी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है यहाँ पे difference between Asiatic cheetah and African cheetah, इन दोनों के बीच में कुछ डिफरेंस आप लोग को पता होना चाहिए। सेकंड है कि उस जगह का नाम बताना है जहाँ पे टाइगर ऑक्यूपाइड एरिया जो है वो धीरे धीरे कंटिन्यू हो रही है कि वहाँ पे जो है एरिया ख़त्म हो रही है, यानी कि टाइगर ऑक्यूपाइड एरिया जो है वो लॉस हो रही है। थर्ड यहाँ पे है आपकी हैबिटाट ऑफ टाइगर, यानी कि टाइगर कहाँ कहाँ रहते हैं वो हैबिटाट आपको बतानी कि कौन से वेजिटेशंस में टाइगर ज़्यादा पाए जाते हैं। नेक्स्ट है कि कितने यहाँ पे टाइगर हैं जो कि रिकॉर्ड किए गए हैं बक्सा जो कि वेस्ट बंगाल में, दम्फा मिजोरम में है एंड पलामू जो कि झारखंड टाइगर रिजर्व है। तो इन तीनों स्टेट में और इन तीनों टाइगर रिजर्व में कितने टाइगर इस बार रिकॉर्ड किए गए हैं ये भी आपको बताना है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे स्नो लेपर्ड से रिलेटेड इनकी आईयूसीएन स्टेटस बतानी है, Indian wild life protection act में इनका स्केड्यूल बताना है, साइट्स में और सीएमएस में इनके अपेंडिक्स किस अपेंडिक्स में रखा गया ये बताना है। आइए अब एक एक करके आंसर देख लेते हैं। बात करते हैं एशियाटिक चीता और जो हमारी अफ्रीकन चीता है, तो एशियाटिक चीता जो होती है जो एशिया में है वो मच स्ट्रॉन्गर और फास्टर है अगर हम लोग अफ्रीकन चीता के कंपैरिजन में देखें। एशियाटिक चीता जो है ना यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सिर्फ कहाँ पाई जाती है तो ईरान में, और वहीं अफ्रीकन चीता देखें तो वो यहाँ पे अफ्रीका में पाई जाती है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है जो कि ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि कहाँ कहाँ जो है टाइगर की पॉपुलेशन यहाँ पे कम होती जा रही है, उनके हैबिटाट लॉस हो रही है। तो डिक्लाइन जो देखने को मिल रहा है थ्री आउट ऑफ इंडिया की five tiger landscape, Shivalik, western Ghat और नॉर्थ ईस्ट, ये तीन ऐसी जगह है जहाँ पे टाइगर, जहाँ आपकी पॉपुलेशन कम देखने को मिल रही है। वही सेंट्रल इंडिया और सुंदरबन की बात करें तो यहाँ पे जो है ना इंक्रीज़ हो रही है। तो ये पांच एरिया है जहाँ पे टाइगर पूरी तरीके से देखने को मिलती है, Shivalik, western Ghat, north east, central India और सुंदरबन। तो यहाँ पे सुंदरबन और सेंट्रल इंडिया में इंक्रीज़ हो रही है, बाकी रेस्ट ऑफ द थ्री में डिक्रीज़ हो रही है, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे मैं पूछी थी कि बंगाल टाइगर हैबिटाट कहाँ कहाँ रहते हैं, तो ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में रहते हैं जहाँ जंगल वगैरह है, और मार्शेस में रहते हैं, और टॉल ग्रासेस यानी कि लंबे लंबे ग्रासेस में रहते हैं जिससे कि ये छुप सके, देख सके शिकार वगैरह को। तो ये सारी जगह है, ध्यान रखना। अब यहाँ पे मैं बात करूँ तीनों जो यहाँ पे टाइगर रिजर्व है, Buxa tiger reserve in West Bengal, Dampa in Mizoram, Palamu in Jharkhand. तो यहाँ पे कोई भी टाइगर जो है रिकॉर्ड नहीं किए गए हैं। अब आते हैं स्नो लेपर्ड के बारे में। सबसे पहले आईयूसीएन की बात करें तो इसमें रेड लेटर, रेड जो लिस्ट है, रेड डेटा बुक लिस्ट, तो इसमें वल्नरेबल है। और इंडियन वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972 के तहत देखें तो इसको स्केड्यूल वन में रखा गया है। इट मीन्स कि हायर प्रोटेक्शन है एंड इसमें ट्रेड वगैरह भी आप लोग नहीं कर सकते हो। साथ ही यहाँ पे अपेंडिक्स वन में रखा गया है साइट्स की। CITES stand for convention on international trade in endangered species. जो भी इंडेंजर्ड स्पीसीज है जिनकी पॉपुलेशन खतरे में है तो उनकी जो इंटरनेशनल ट्रेड किया जाता है, इंटरनेशनल बेसिस पे आपका जो व्यापार किया जाता है उसको यहाँ पे रेस्ट्रिक्ट करती है। तो यहाँ पे इसकी भी अपेंडिक्स वन में यानी कि हाईली यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जा रहा है। साथ ही सीएमएस में भी देखें तो यहाँ पे अपेंडिक्स वन में है। तो ये सब आपको ध्यान रखना है, हाईली प्रोटेक्ट किया जाता है स्नो लेपर्ड को, इसलिए यहाँ पे आपकी स्केड्यूल वन में, अपेंडिक्स वन में, सब में वन में है, ठीक है। तो ये हो गई सारे पांचों क्वेश्चंस के आंसर। अब आते हैं लास्ट लेसन जो यहाँ पे सिक्स लेसन थी। अगर आप लोग प्रीवियस लेसन नहीं देखे हो तो बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट में आकर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट आपको सारी PT 365 देखने को मिलेगी। अब आते हैं आज के क्वेश्चन में। सबसे पहले आपको बताना है कि गहीरमाथा जो मैराइन सेंचुरी है तो ये फेमस किस लिए है, इसकी फेमस आपको रीज़न बतानी है एंड इन इसकी लोकेशन भी बतानी है कि कहाँ लोकेटेड है। Second is what is archaea, इसके बारे में बतानी है।
थर्ड यहाँ पे फिलिंग दी ब्लैंक्स कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सबसे पहले बताने की किस स्टेट की स्टेट बर्ड हो चुकी है और उसी स्टेट की गवर्नमेंट ने एक स्टार्ट करी है प्रोजेक्ट, उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है, जिसमें कि डेजर्ट जो नेशनल पार्क है उनको कंजर्व करने के लिए, और ये कहाँ पे आपका इस प्रोजेक्ट को चलाया जा रहा है तो उस स्टेट की कोई डिस्ट्रिक्ट है उसका भी नाम बताना है। इट मीन्स कि सबसे पहले स्टेट का नाम बताइए, उस स्टेट में इस ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को आपका कंजर्व करने के लिए कोई प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है उस प्रोजेक्ट का नाम बताइए, और किस सिटीज़ में है यानी कि किस डिस्ट्रिक्ट में है इसका भी नाम बताना है। ठीक है, एक ही क्वेश्चन में आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा, इसलिए मैं इसको रखी हूँ यहाँ पे। साथ ही wild life crime control bureau की बात करूँ तो आपको पहले बताना कि किस तरीके की बॉडी है, यहाँ पे क्वासी जुडिशियल है, जुडिशियल है या फिर आपकी स्टैट्यूटरी बॉडी है, और किस मिनिस्ट्री के अंदर ये काम करती है, जो कि वाइल्ड लाइफ आपका देखने को मिलेगा कि कंट्री में जो ऑर्गेनाइज्ड वाइल्ड लाइफ क्राइम होता है ना उसको रोकने का ये काम करती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। Fifth one is Nalbana bird sanctuary, इसकी लोकेशन क्या है ये भी प्लीज़ बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। तो इतने क्वेश्चंस का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देखना है। अगर आप लोग प्रीवियस लेसन नहीं देखे हो तो देख लीजिए, फिर आप लोग आंसर ज़रूर कर सकते हो, और अगर देखे हो तो रिविजन पॉइंट ऑफ व्यू से आंसर देना मस्ट हैव है। ओके, तो आंसर दीजिए, आप ही लोग की यहाँ पे भला होगा और आप ही लोग का प्रैक्टिस होगा। जितना ज़्यादा आप लोग लिखोगे, जितना ज़्यादा आप लोग रिकॉल करोगे कि किस तरीके से पढ़े थे, क्या पढ़े थे, कुछ भी यहाँ पे आप लोग गलत सह, गलत लिखो या सही लिखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गलत लिखोगे, मैं नेक्स्ट डे आप लोग को आंसर बताऊंगी तो आप लोग की जो वो करेक्शन होगी ना, तो कहीं ना कहीं एक माइंड में वो सेट हो जाता है कि आपने गलत करी थी, फिर उसको आप लोग नहीं भूल पाओगे। ठीक है, तो गलती करना भी बहुत अच्छी बात है। हर एक चीज़ आप लोग करेक्ट ही करते रहोगे तो सीखोगे क्या लाइफ में, गलती करके ही सीखना चाहिए। तो यहीं पर गलती कर लीजिए, काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर। चलिए अब आते हैं हम लोग आर्टिकल पर। तो चलिए देख लेते हैं कुछ फौना एंड फ्लोरा को, और किसी किसी फौना एंड फ्लोरा जो मुझे इंपॉर्टेंट लगता है तो मैं उसकी दर्शन भी कराऊंगी, आई मीन कि मैं उनकी फ़ोटोज़ भी दिखाऊंगी। ठीक है, फ़ोटोज़ भी देख लिया कीजिए जो न्यूज़ में रहते हैं ना, तो क्या होता है ना कि कभी-कभी क्या होता है कि फ़ोटोज़ क्लिक करती है एग्जाम में, मानो या ना मानो, क्योंकि पिक्चर्स देखने से क्या होता है कि वो चीज़ें ज़्यादा हम लोग कैप्चर करते हैं अपने माइंड में एज़ कंपेरिजन टू जो आप लोग थ्योरी पढ़ते हो। ठीक है, चलिए आइए, बहुत हो गई बातें। सबसे पहले है देखेंगे कि वर्ल्ड की सबसे फास्टेस्ट एंट, यानी कि जो चींटियाँ होती है, चींटी में भी सबसे तेज़ दौड़ने वाली चींटी। रिसेंटली कुछ साइंटिस्ट है जो कि डिस्कवर किए थे वर्ल्ड की फास्टेस्ट एंट, और ये कहाँ पे है तो सहारन सिल्वर एंट, ये नाम ही है सहारन सिल्वर एंट, जो कि यहाँ पे 108 टाइम्स फास्ट ये आपका स्पीड करती है अपने बॉडी के लेंथ पर सेकंड के हिसाब से, जो कि 36 पर आपका जो है किलोमीटर पर आवर है। ह्यूमंस में इतना इस, आपका इक्विवेलेंट है, यानी कि हम इंसान यहाँ पे किलोमीटर होगा, के एम पी होगा, हम इंसान जितना यहाँ पे 36 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से दौड़ते हैं तो उसी हिसाब से जो है ये चींटी भी उतना ही 108 टाइम्स अपने बॉडी के हिसाब से जो है ना वो यहाँ पे तेज़ दौड़ती है। तो हम लोग जितना 36 किलोमीटर पर आवर दौड़ रहे हैं उसी तरीके से वो भी दौड़ती है। तो हो गई ना, काफ़ी फास्ट ही हो गई।
सहारन सिल्वर एंट की बात करें तो ये कहाँ पाए जाते हैं? नॉर्थ नदन सहारा में, क्योंकि नाम ही है इनका सहारन, तो सहारा नदन सहारा में, वो भी नदन सहारा के जो सैंड ड्यून्स है ना वो उसमें ये पाई जाती है। ये जो एंट है ये आपका scavengers the corpse of other creature, वो भी hottest part of the day में, यानी कि हॉटेस्ट जब से, क्योंकि सहारा रीजन आप लोगों को पता है कि कितना गर्म जगह है, डेजर्ट है यहाँ पे, तो उस तरीके की जगह पे ये पाई जाती है। और ये सर्वाइव किससे करती है? तो हीट। और ये एंट जो है ना वो सिल्वरी हेयर से, इसलिए इसका नाम सिल्वर एंट है, क्योंकि एंट में आप लोग देखो एक कि वो रेड चींटी होती है, काली चींटी होती है, है कि नहीं? हमारे यहाँ जो नॉर्मल पाई जाती है। सिल्वर चींटी देखे क्या? सिल्वर बाल देखे हो क्या? मुझे तो एंट का हेयर्स भी मैं देखी हूँ, ये भी मुझे ध्यान नहीं है। आप लोग में से कोई बता सकते हैं कि एंट्स का हेयर आप लोग देखे हो? तो ये आपका सिल्वर हेयर्स होती है उनको, उनकी जो कि यहाँ पे सन रेज से वो रिफ्लेक्ट भी करती है। तो काफ़ी अच्छा है, इतना साइंटिस्ट जो है घुस घुस के इन लोग पे इतना डिस्कवर करते हैं, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। खैर ध्यान रखिएगा कि इनका नाम क्या है, ये भी पूछा जा सकता है कि सहारन सिल्वर आपका एंट क्या है, तो ये समझ सकते हो कि आप एंट हैं। लेकिन कुछ कुछ अब ये स्पेसीज का नाम देखेंगे ना, जिससे कि आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि ये जानवर है, पक्षी है, क्या है भाई, ऐसा ऐसा वाला होता है। तो इसकी रीजन आप लोग को पता होना चाहिए कि नदन सहारा में। तो आइए सेकंड देखते हैं, ये काफ़ी न्यूज़ में थी तो मुझे लगता है ये थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे आपकी इंपॉर्टेंट है। ये है तमिल योमन और इसका नाम क्या है? सिरोकोरा थियाइस। तो अगर मान लीजिए कि सिरोकोआ, सिरोकोरा थियाइस अगर ये इस तरीके का नाम पूछ दे कि what is this, तो आप लोग तो कंफ्यूज हो गए ना कि ये क्या है भाई। वैसे ये तमिल येमन से भी आप लोग नहीं समझ पा रहे होंगे कि एक्चुअली ये क्या है। तो आइए पहले इनका दर्शन कर लेते हैं, फिर आप लोग समझ पाओगे। ये ये रही आपकी तमिल यमन। It means कि ये बटरफ्लाई है और काफ़ी ज़्यादा यूनिक बटरफ्लाई है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। वैसे भी तो बटरफ्लाईज काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होती है, बट ये वन ऑफ देम है जिसको कि तमिलनाडु के स्टेट बर्ड जैसा अब इसको घोषित कर दिया गया है। तो आइए इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो ये एक बटरफ्लाई है और बटरफ्लाई की स्पीसीज जो है ये वेस्टर्न घाट की इंडेमिक है, यानी कि पाई कहाँ जाती है, सिर्फ और सिर्फ जो है वेस्टर्न घाट वाले रीजन में पाई जाती है। और ऊपर से यहाँ पे तमिलनाडु ने भी इसे अपना स्टेट, स्टेट बटरफ्लाई जैसा इसको डिक्लेयर कर दिया गया है। तो और बड़ी बात हो जाती है। इसको तमिल मारावन भी कहते हैं, जिसका मतलब है कि वैरियर। महाराष्ट्र की बात करूँ तो वो फर्स्ट स्टेट है जो कि ब्लू मॉर्मोन को अपनी स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर करी थी। उसके बाद उत्तराखंड है जिसमें कि कॉमन पीकॉक है, कर्नाटक है जिसमें कि सदर्न बर्ड विंग्स है, एंड केरल है जिसमें कि मालाबार बैंडेड पीकॉक है। अब तमिलनाडु आ गई, यानी कि फाइव फिफ्थ नंबर पे ये कंट्री है जिन्होंने फिफ्थ नंबर पर ये स्टेट है जिन्होंने अपनी स्टेट बटरफ्लाई जो है डिक्लेयर करी है। तो सबका आपको याद रखना है, क्या पता इस तरीके का आपका मैचिंग करने के लिए भी आ जाए। तो तमिल आप लोग को याद रखना है कि ये तो नाम में ही है, तो ये तमिलनाडु की है। ब्लू मॉर्मोन जो है ये महाराष्ट्र की है। कॉमन पीकॉक आपकी उत्तराखंड की है। सदर्न बर्ड विंग्स कर्नाटक की है। मलाबार बैंडेड पीकॉक ये केरल की है, क्योंकि मलाबार रीजन वहीं पे पाया जाता है। तो इससे भी आप लोग ये आंसर जो है स्टेट आप लोग थोड़ा बहुत जो है ये कर सकते हो, क्या कहते हैं उसको, जो आप लोग है गेस कर सकते हो। ओके, तो इस तरीके से पढ़िएगा। अब आते हैं पर्पल फ्रॉग, तो आइए इसका भी दर्शन कराती हूँ मैं।
तो कुछ इस तरीके के पर्पल फ्रॉग है, मुझे तो ये फ्रॉग ही नहीं लग रही है बट कोई नहीं, थोड़ा बहुत इसकी इनकी स्किन जो है ना वो पर्पल इन कलर है, that's why इसको पर्पल फ्रॉग कहा गया है। और काफ़ी अलग तरीके की लग रही है, हमारे यहाँ जो पाई जाती है उससे तो काफ़ी डिफरेंट है, है कि नहीं। आइए अब देख लेते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये पर्पल फ्रॉग, इनका भी नाम आप लोग देख सकते हो, क्या धांसू नाम है। ऐसे भी कहीं लिख दिया जाए ना तो फिर तो दिमाग तो 360 डिग्री में ही घूमने वाला है और कुछ इसका जो है हिसाब किताब भी नहीं है। लेकिन मैं आप लोग को एक बार सजेस्ट करूँगी कि अपने हिसाब से जो है इसको अच्छे से पढ़िए और क्या इसकी प्रोनाउंसिएशन है अपने हिसाब से यहाँ पे बनाइए, देखिए, क्योंकि मैं इसको नहीं पढ़ने वाली। और प्लीज़ ध्यान में रखिएगा कि ये पर्पल फ्रॉग का भी नाम है। और ये कहाँ की है, तो केरल की ये स्टेट एम्फीबियन है। ओके, एम्फीबियन मतलब क्या होती है कि जो पानी में भी रह सकती है और जो लैंड में भी रह सकती है। तो ये यहाँ पे जो है केरल की स्टेट एम्फीबियन है। ये इंडमिक है वेस्टर्न घाट में, अगेन ये वेस्टर्न घाट में ही मिलती है, जैसे कि तमिल यमन है। तो इसको जो है ना लिविंग फॉसिल्स भी कहा जाता है। और साथ ही साथ इसको यहाँ पे मावेली फ्रॉग या फिर पिग नोज फ्रॉग कहा जाता है। पिग नोज फ्रॉग क्योंकि वैसे ही दिख रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इनकी जो नाक है वो पिग नोज़ है, जैसे पिग की, सुअर की भी जो नाक होती है ना उस तरीके का इनका नाक है, काफ़ी डिफरेंट है, तो इसलिए इनको पिग नोज़ भी कहते हैं। इसलिए कह रही हूँ कि पिग नोज़ भी आपका अगर पूछ दिया जाए कौन सी फ्रॉग है तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, लेकिन अब इनका दर्शन हो गया तो मुझे लगता है कि अब आप नहीं यहाँ पर भूलोगे। ओके, और काफ़ी ज़्यादा ये जो अपना मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो है ये मिट्टी के अंदर ही अपना बिताती है और एक फ्यू डेज़ ही ये यहाँ पे निकल कर आती है। जब मानसून का स्टार्ट होता है ना तो तभी ये निकलती है, अदरवाइज़ जो है मिट्टी के अंदर ही ये अपना अधिकतर दिन जो है बिता देती है। दूसरे फ्रॉग के जैसी ये नहीं है, ये पेकुलर सेट ऑफ इनमें लिम्स है, पॉइंटी नोज़ है, जिससे कि वो अपना जो है अंडरग्राउंड वो सर्वाइव कर भी पाती है। अब कंजर्वेशन स्टेटस देख लेते हैं, that is very important. IUCN में अगर देखें तो इंडेंजर्ड है, EDGE it means evolutionary distinct and globally endangered list है, यहाँ पे थर्ड रखा गया है। ये एक आपका एम्फीबियंस के लिए जो थ्रेटेंड एम्फीबियंस है ना उनकी यहाँ पे लिस्ट है, तो उनमें यहाँ पे थर्ड रखा गया है, तो अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है। अब एज यहाँ पे आ गई है, यानी कि एवोल्यूशनरी डिस्टिंक्ट एंड ग्लोबली यहाँ पे इंडेंजर्ड, यानी कि जो नई नई यहाँ पे जो आपकी प्रजाति निकल कर आ रही है काफ़ी डिस्टिंक्ट अलग है और ग्लोबली इंडेंजर्ड है, तो उनका यहाँ पे एक अलग सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसको एज कहते हैं। तो यहाँ पे स्पेसीज होते हैं जो कि कुछ एनिमल स्पेसीज को रखा जाता है जिनकी हाई एज स्कोर है। एक मेट्रिक कंबाइनिंग यानी कि यहाँ पे इंडेंजर्ड कंजर्वेशन स्टेटस है, साथ ही साथ डिस्टिंक्टिवनेस ऑफ टैक्सॉन है, यानी कि उनकी जो कंजर्वेशन स्टेटस है यहाँ तो आपको आईयूसीएन में इंडेंजर्ड देखने को मिला, साथ ही सेकेंड थिंग ये है कि वो काफ़ी अलग है। जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ लंदन के हिसाब से देखें तो उन्होंने भी एक conservation global conservation initiative launch करी थी और जो एज है वो यहाँ पे एग्जिस्टेंस प्रोग्राम थी 2007 में। अदर मेजर स्पीसीज अगर लिस्ट में देखें तो कौन कौन सी है, बंगाल फ्लोरिकन है, आप लोग सुने ही होंगे, गैंगस रिवर डॉल्फिन आगे हम लोग पढ़ने ही वाले हैं, हॉक्सबिल टर्टल है और घड़ियाल है। इन सारे से UPSC ऑलरेडी क्वेश्चंस पूछ चुकी है। घड़ियाल भी UPSC का वन ऑफ द फेवरेट ये आपकी स्पेसीज है एंड ये रिवर डॉल्फिन भी बहुत स्पेसीज ये फेवरेट है, तो इससे भी दो तीन बार पूछा जा चुका है, इससे भी पूछा जा चुका है। तो अब जो है आप लोग तैयार रहिए इस तरीके की स्पेसीज से पूछने का, ठीक है। तो यहीं पे एज में आपको जो देखने को मिलेगा ये हमारे गैंगस जो रिवर डॉल्फिन है ये इसके अंदर ही है।
अब आते हैं इंडिया की स्टेरी ड्रॉ ड्वार्फ फ्रॉग यानी कि बहरी जो फ्रॉग है इसके बारे में देखते हैं। थंबनेल साइज़ यानी कि आपका जो थंबनेल है इतनी ही साइज़ की ये स्पीसीज़ है जिसको डिस्कवर किया गया अगेन कहाँ तो इंडिया की वेस्टर्न घाट। तो वन ऑफ द बायोडाइवर्सिटी है हमारी और इसमें बहुत ज़्यादा एक स्पेसीज बहुत ज़्यादा मिलते हैं, तो वेस्टर्न घाट में ये अगेन पाई जाती है। और साइंटिस्ट ने इनका नाम रखा है, बहुत ही खूबसूरत नाम दिया है जिसको कि हम लोग बोल भी नहीं पा रहे, तो बहुत ही खूबसूरत नाम है, इसको आप लोग अगेन देख लीजिए। यही मैं कह रही थी कि यही सबसे डेंजरस फेज़ होता है कि इसमें आप लोग नाम ही ना लिख सको। एक काम करो कि ए फोर सीट्स में ना आप लोग सारे स्पीसीज़ का अलग-अलग से नाम लिख लीजिए अगर आप चाहते हो दो मार्क्स गेन करना तो। इस तरीके के क्वेश्चंस में अगर आप मार्क्स लुक्स मार्क्स मार्क्स को अगर लूज़ कर रहे हो ना, लूज़ कर रहे हो तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए बहुत ही बड़ा, कहते हैं ना कि ये ब्लंडर हो जाएगा, क्योंकि आपने पढ़ा है और बस नाम के कारण आप उसको कैच नहीं कर पा रहे हो तो फिर तो बहुत ही दिल में दर्द हो जाता है। तो इस तरीके का काम मत कीजिएगा। और काफ़ी आप लोग देखोगे कि ये जो रिसर्चर्स हैं इनको निक नेम भी दिए हैं और ये इनका निक नेम है स्टेरी ड्वार्फ फ्रॉग, क्योंकि इनकी जो साइज़ है ना वो एडल्ट थंब यानी कि हमारे जो अंगूठे की साइज़ है बस इतने ही तक इनकी ये इतने ही ये जो है फ्रॉग पाई जाती है। साथ ही ये जो न्यू स्पेसीज है ना ये ओनली मेंबर है हमारे एंशिएंट लीनेज की, जो कि यहाँ पे ten of millions of year पुरानी है और ये रिप्रेजेंट भी करती है कि न्यू तरीके की सब फैमिली की डिस्कवरी को भी। साथ ही रिसर्चर्स जो है अभी तक इनके लाइफ साइकिल को नहीं समझ पाए हैं, इनके sound of its call, whether the species is threatened और इंडेंजर्ड, ये सारी चीज़ें अभी नहीं पता चला। बस इतना ही पता चला है कि इनका भयंकर नाम यहाँ पे बता दिए गया है और साथ ही साथ इनकी <laughs> हम हमारी जितनी एडल्ट थंब है ना उतना ही इनका साइज है, बस यही पता चला है। ठीक है, अब आते हैं Indian flapship turtle and Indian peacock soft shell turtle. ठीक है, तो ये टर्टल है, कछुए की प्रजाति है। रिसेंटली ऑपरेशन टर्टल टर्ट शील्ड है, ये ऑपरेशन अब याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट हो गया। वाइल्ड लाइफ कंट्रोल ब्यूरो, जो अभी मैं पूछ रही हूँ wild life crime control bureau, साथ ही साथ वेस्ट बंगाल की जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पर्सनल है उन्होंने यहाँ पे सीज करी है, यानी कि जब्त करी है 983 इंडियन फ्लैगशिप टर्टल्स और दो यहाँ पे जो है Indian peacock soft shell turtle, और वो भी कहाँ से, तो वेस्ट बंगाल के मार्केट में, यानी कि इसको सीज़ किया गया है। It means कि इसका गलत तरीके से ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हो रहा है। इसको क्या इतनी लम, इतने बड़े अमाउंट में, इतने बड़े नंबर में अगर किसी भी टर्टल्स का ट्रेड हो रहा है तो it means कि वो ऑर्गेनाइज तरीके से उसका क्राइम हो रहा है। तो यहाँ पे पकड़ा गया है wild life crime control bureau के द्वारा। और ये जो यहाँ पे आपका ऑपरेशन चल रही थी, ये ऑपरेशन था टर्ट शील्ड। ओके, तो ये टर्ट शील्ड जो है ना ये न्यू सेंट्रल प्रोग्राम है जिसमें कि इंडेंजर्ड जितने भी टर्टल्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना है। साथ ही फ्लैपशिप जो टर्टल है ये स्मॉलर इन साइज़ होते हैं, छोटे छोटे टर्टल्स हैं और इनको मीट के लिए यहाँ पे मारा जाता है। साथ ही बंगाल और बांग्लादेश दोनों रीजन में, ये हमारी कंट्री में तो है ही, साथ ही साथ बांग्लादेश में भी पाई जाती है। इसको लिस्ट कंसर्न में रखा गया है आईयूसीएन रेड लिस्ट में। इंडियन पिकॉक अगर सॉफ्ट टर्टल्स की बात करें तो ये वल्नरेबल है आईयूसीएन में। और यहाँ पे आपकी जो है फ्लैपशिप जो टर्टल है, इंडियन फ्लैपशिप, ये आपकी लिस्ट कंसर्न है, लेकिन पिकॉक अगर सॉफ्ट सेल यहाँ पे टर्टल्स देखें तो ये वनरेबल है। साथ ही साथ स्केड्यूल वन में रखा गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट और अपेंडिक्स वन में जो कि साइट्स की है। ये जो स्पेसीज है ये हेवीली एक्सप्लॉइट करती है किस लिए, तो मीट के लिए इनको एक्सप्लॉइट किया जाता है, यानी खाने पीने के लिए जो है इस तरीके के टर्टल को बहुत ज़्यादा मारा जाता है। तो ये तो दो टर्टल हो गए फेमस। फेमस क्यों हो गए, क्योंकि इनके लिए ऑपरेशन, स्पेशल ऑपरेशन चलाया जा रहा है और इतने मास नंबर पे इनको बचाया भी गया है, तो ये तो हो गए फेमस। अब ये चढ़ गए UPSC की नज़र में, तो इसके लिए आप लोग को थोड़ा ध्यान। तो चलिए अब आते हैं गैंगेस डॉल्फिन में और इरावदी डॉल्फिन में। तो ये दोनों डॉल्फिन है, काफ़ी ज़्यादा UPSC का एकदम फेवरेट स्टूडेंट है, फेवरेट बच्चा है, फेवरेट टॉपिक है, जो भी कह लीजिए, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में पता भी होना चाहिए। वैसे भी आइए गैंगेस डॉल्फिन के बारे में समझते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों थी। सबसे पहले ध्यान रखिए कि जो एनुअल यहाँ पे गैंगेस रिवर डॉल्फिन सेंसस है वो 2019 की हुई थी और एकदम रट्टा मार लीजिए कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे सेंसस करती है, तो ये है World Wide Fund for Nature India, और ये कोलैबोरेशन किसके साथ है, तो यूपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे ये किया गया था 25 किलोमीटर लॉन्ग जो रिवराइन स्ट्रेच है अपर गंगा, वो भी किस किसके किसके बीच में, हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से लेकर नारोरा रामसाइड रामसर साइट के बीच में। 2019 में क्या है कि टैंडम बोर्ड सर्वे मेथड जो है इसका इस्तेमाल किया गया, तो ये मेथड का नाम भी आपको इस्तेमाल करना है, याद रखना है। अब यहाँ पे देख लीजिए कि ये याद रखिएगा कि जो फोर फ्रेश वाटर डॉल्फिन है उसमें से ही एक आपका जो है गैंगेस डॉल्फिन भी आता है। इसके अलावा आपकी फ्रेश वाटर डॉल्फिन में कौन-कौन है, एक तो आपका अमेजॉन रिवर वाली आपको फ्रेश वाटर डॉल्फिन देखने को मिलेगी, इरावदी भी यहाँ पे जो है आपका फ्रेश वाटर में ही पाई जाती है। तो ये सारी डॉल्फिन जो है आपको ध्यान रखना है। और इसकी प्रेजेंस क्या इंडिकेट करती है कि हमारी जो रिवराइन इकोसिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। इसको हमारी नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी कहा जाता है। साथ ही इनकी एक अपनी खुद की एक स्ट्रेंज साउंड होती है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक अगर देखें तो इनकी स्ट्रेंज साउंड होती है और ये ब्रीथ करने के लिए हमेशा रिवर से ऊपर आती है और ये सूसू जैसा साउंड करती है, इसलिए इनको कॉमन नेम दिया गया है सूसू। साथ ही इनको ब्लाइंड डॉल्फिन भी कहा जाता है क्योंकि ये अंधे होते हैं, इनके आँख नहीं होते, इनके लेंसेज नहीं होते और ये जो है ना एक इको, इको लोकेशंस जो होती है ना, इको को इस्तेमाल करके आ, किसी साउंड को इस्तेमाल करके वो नेविगेट करते हैं और साथ ही साथ शिकार भी करते हैं। थ्रेट अगर देखें तो आज के डेट में सिंगल यूज़ प्लास्टिक की डंपिंग के कारण इनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन का क्या कहना और फिशिंग और ड्रेडिंग है। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रही है, प्लास्टिक पॉल्यूशन की भी कमी नहीं है। इवन प्लास्टिक क्या करते हैं ना कि आपकी रिवर में जो फ्लो होता है उसको कहीं ना कहीं चोक कर देते हैं। साथ ही हम लोग देखें कि ओशन में भी बहुत ही ह्यूज मास में आपकी प्लास्टिक पाई जाती है, जिसको कि आज के डेट में जितने भी रिवर एक्वेटिक एनिमल्स स्पेशीज़ है ना वो कहीं ना कहीं इस प्लास्टिक को कंज्यूम कर रही है। तो ये भी प्रॉब्लम है उनकी, बहुत मास नंबर में डेथ भी हो रहा है। आई यू सी एन ने अगर स्टेटस देखें तो इंडेंजर्ड है। साथ ही साथ ये गंगा, ब्रह्मपुत्र और उनके ट्रिब्यूटरी में पाई जाती है। तो इतनी बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको गंग, गंगा डॉल्फिन, गैंगस डॉल्फिन के बारे में पता होना चाहिए। ईरावडी डॉल्फिन के बारे में बात करूँ और गैंगिस डॉल्फिन का क्या होता है ना कि स्ट्रक्चर आप लोग देखोगे तो इस तरीके का इनका यहाँ पे माउथ होता है, ठीक है, ऐसा रहता है कुछ यहाँ पे एकदम पॉइंटेड टाइप का होता है। और वही ईरा इरावडी डॉल्फिन की बात करूँ तो इस तरीके के एकदम प्यारे सा इनका होता है, एकदम स्मूथ इनका जो है फेस होता है। तो ये भी आप लोग इनके जो है कैरेक्टरिस्टिक भी देखिएगा। उसके बाद इरावडी डॉल्फिन की बात करूँ तो 146 इंडेंजर्ड इरावडी डॉल्फिन है जिसको कि अभी देखा गया था चिल्का लेक में, और इनका झील वगैरह है जिसमें कि हाईएस्ट सिंगल लगून पॉपुलेशन इनका पाया जाता है। ये ब्रैकिश वाटर में भी रहते हैं और ब्रैकिश वाटर आपको कोस्ट के अगल बगल ही देखने को मिलेगा, साथ ही कहीं से कोई रिवर अगर किसी ओशन में मिल रही है तो उसके माउथ में देखने को मिलेगा। और ये कहाँ है, साउथ और साउथ ईस्ट एरिया में। साथ ही इनकी टोटल पॉपुलेशन जो है वो लेस देन कितना होगा तो 7500 से भी कम है, ऑलमोस्ट 80% जो कि बांग्लादेश में है। आईयूसीएन के स्टेटस देखें तो ये इंडेंजर्ड है, ठीक है। तो दोनों यहाँ पे आपकी जो है डॉल्फिन, गैंगिस डॉल्फिन और इरावडी डॉल्फिन दोनों यहाँ पे इंडेंजर्ड है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट देखते हैं, ये है होबारा बस्टर्ड। होबारा बस्टर्ड तो ये लार्जली आपका सबसे बड़ा बस्टर्ड है जो कि कहाँ रहती है तो एरिड क्लाइमेट में रहती है, यानी कि सूखे वाले जगह पे रखती है। और ये नॉर्थ अफ्रीका और एशिया, क्योंकि नॉर्थ अफ्रीका में आपको पता है कि सहारा डेजर्ट है, अब वहाँ पे तो एरिड ही क्लाइमेट है तो वहाँ पे ये पाई जाती है और साथ ही एशिया के भी कुछ रीजन में पाई जाती है। आईयूसीएन स्टेटस की बात करूँ तो ये वल्नरेबल है। थ्रेट क्या है कि इनको मारा जाता है, पोचिंग, अनरेगुलेटिंग हंटिंग होती है, साथ ही हैबिटाट डिग्रेडेशन हो रहा है, इनके रहने की जगह यहाँ पे ख़राब हो रहे हैं, ख़त्म हो रहे हैं, तो ये सारी इनको प्रॉब्लम है, ठीक है। न्यूज़ में ज़्यादा नहीं थी, बस थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा। अब है यहाँ पे डक पाइल्ड प्लेटिपस, तो आईयूसीएन जो है रिसेंटली डाउनग्रेड की है प्लेटिपस कंजर्वेशन स्टेटस, वो भी क्या तो नियर थ्रेटेंड है। इसकी ये एक स्मॉल एम्फीबियन है, ऑस्ट्रेलियन मैमल है, साथ ही ऑस्ट्रेलिया की ड्रॉट और इफेक्ट जो क्लाइमेट चेंज की है ना वो यहाँ पे are pushing duck billed platypus और प्लेटी, प्लेटिपस और एक ग्लोबली यूनिक मैमल है जो कि आपको एक्सटिंक्ट होते हुए दिख रही है। तो बस थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा कि ऑस्ट्रेलिया वगैरह में पाई जाती है। अब है यहाँ पे चाइनीज़ पैडल फिश, तो चाइनीज़ पैडल फिश है क्या, इसको डिक्लेयर किया गया है एक्सटिंक्ट और जब यहाँ पे कोई भी साइटिंग रिपोर्ट नहीं हुई है 2009 से, 2009 से इसको देखा नहीं गया है, इसलिए इसको डिक्लेयर कर दिया है कि ये ख़त्म हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई है। ये वन ऑफ द वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर फिश थी और इसको जो है ना इसके लॉन्ग नोज़ के लिए पाया जाना जाता था, ह्यूज माउथ, बहुत बड़े माउथ थे, तो इसको जो है एग्जिस्ट करती थी 200 मिलियन ईयर्स अगो से भी, तो बहुत पुरानी मछली थी, लेकिन आज के डेट में ये ख़त्म हो चुकी है। उसके बाद है यहाँ पे ड्रोसोफिला रेड ब्रिटल स्टार, अब देख सकते हो कितना भयंकर नाम है इसकी, ये आपकी साइंटिफिक नेम भी देख लीजिए कितना भयंकर है। तो इस तरीके का यहाँ पे आपका हो जाता है, आप लोग इतना ज़्यादा नाम कैसे याद रख पाओगे, लेकिन एक ही चीज़ है, revision is the key to revise every, to remember everything. तो इसलिए यहाँ पे आप लोग रिवीजन ही करते रहिए तो ही आप लोग का कुछ हो सकता है यहाँ पे, अदरवाइज़ इस तरीके का नाम तो मुश्किल है। खैर कोई नहीं, चलिए एशिया पैसिफिक जो यहाँ पे आपकी ये है ड्रोसोफिला जो रिसर्च कॉन्फ्रेंस है ये ऑर्गेनाइज़ किया गया है इंडिया में, वो भी फर्स्ट टाइम है। ड्रोसोफिला एक जेनस है टू विंग्ड फाइल्स की, जिसको हम लोग यहाँ पे फ्रूट फाइल्स भी कहते हैं, और ये यूज्ड किस लिए होता है तो एवोल्यूशनरी और डेवलपमेंट स्टडीज़ के लिए होती है।
रेड ब्रिटल स्टार की बात करूँ, ये सारी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, एक एक बार मैं आपको बता देती हूँ कि ये सिर्फ ओनली सेकंड क्रिएचर है यहाँ पे सी उर्चिन स्पेसीज के बाद। और दूसरी अगर फीचर्स अगर हम लोग रेड ब्रिटल स्टार की देखें तो ये सिग्नेचर कलर चेंज करती है, यानी कि ये कलर चेंज करती है, इनकी अपनी खुद की यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक है। फिर है यहाँ पे क्लैमिडोमोनास निवालिस, तो रिसेंटली एक रेड स्नो है जो कि यहाँ पे देखा गया है अंटार्कटिका के नदर्न मोस्ट पेनिसुला के कोस्ट में। रेड स्नो जो है यहाँ पे से, क्योंकि यूनिसेलुलर जो फोटोसिंथेटिक एल्गल स्पेसीज है इनके कारण ये पाया जाता है, इनके कारण ये होती है, ठीक है। तो इतना भी इसको <laughs> ध्यान देने का ज़रूरत नहीं है, इतना कुछ खास नहीं है। फिर है औरंगटुनान, औरंगुटान, ठीक है, औरंगुटान थोड़ी बहुत ध्यान है, आ, ये आपका ध्यान में है क्योंकि रिसेंटली इंडिया जो है ओनली अगर औरंगुटान देखोगे तो ये डाइड हो गई है, यानी कि ये डेथ हो गई, ख़त्म हो गई है हमारी इंडिया की एक ही थी, और ये उड़ीसा के नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क में थी। तो इनको सिंगापुर से लाया गया था, वो भी पुणे के राजीव गांधी जूलॉजिकल पार्क में, फिर बाद में इसको जो है ना उड़ीसा में शिफ्ट कर दिया गया था। औरंगुटान कहते हैं ना, औरंगुटान जो है वन ऑफ द वर्ल्ड की three surviving species of great apes है, यानी कि बंदर का ही कोई प्रजाति है, और ये इंडोनेशिया और मलेशिया में भी देखने को मिलता है। तो इस तरीके की स्पीसीज न्यूज़ में थी औरंगुटान, और ये अब ख़त्म हो गई है, मात्र हमारे यहाँ एक ही थी वो भी ख़त्म हो गई, तो इसलिए भी इसको ध्यान में रखना है। साथ ही अगर इसकी ट्रेड देखें तो हैबिटाट लॉस है, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है, इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड है, तो ये सारी चीज़ें है ही। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें तो आई यू सी एन में जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड थी, लेकिन अब तो ख़त्म ही हो गई। साइट्स में आप देखोगे तो अपेंडिक्स वन में रखा गया है। उसके बाद है चिंगारा गैजेलिस, तो चिंगारा गैजेलिस की बात करूँ तो ये ड्राई हैबिटाट में ये सर्वाइव करती है और यहाँ पे इनको ज़्यादा कुछ पानी की ज़रूरत नहीं है, यानी कि हम लोग जो कहते हैं ना कि जल ही जीवन है, तो इस तरीके की स्पेसीज ये प्रूव कर देते हैं ना कि जल ही जीवन नहीं है। साथ ही ये मॉइस्चर भी ले लेती है ड्यू से और वेजिटेशन वगैरह भी खाते रहती है, फ्रूट्स और दूसरे सोर्सेज से भी इनको जो है मॉइस्चर मिल जाता है। आई यू सी एन की स्टेटस में ये लिस्ट कंसर्न है। लेकिन चिंकारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करूँ तो कर्नाटक स्टेट बोर्ड जो है फॉर वाइल्ड लाइफ उन्होंने नोटिफाइड करी है कि बुक्कापटना जो चिंकारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो तमाकुरा डिस्ट्रिक्ट में है और ये जो है ना सदर्न मोस्ट टिप है इस डिस्ट्रीब्यूशन रेंज का जो कि चिंकारा का है। जो फर्स्ट यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है चिंकारा का वो इस्टेब्लिश किया गया था किसमें, तो बागल बागलकोट डिस्ट्रिक्ट में। चिंकारा जो है यहाँ पे थ्री स्पीसीज देखने को मिलेगा, टोटल सिक्स स्पीसीज है एंटीलॉप की इंडिया में, तो इसमें से आपकी जो है थ्री स्पीसीज यहाँ पे है। कौन कौन सी है, ब्लैक बक है और फोर हॉर्न एंटीलॉप है और चिंकाराज है। तो बुक्कापटना जो फॉरेस्ट एरिया है ये परहैप्स सिर्फ ओनली डॉक्यूमेंटेड प्लेस है कर्नाटक में जहाँ पे ये तीनों जो है एंटीलॉप स्पीसीज देखने को मिलेगा, तो इसलिए यहाँ पे ये भी ध्यान में रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है ये। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं, ये है इंडियन पंगोलिन्स। तो on the eve of ninth world pangolin day, देखिए इसमें मैं मैं कुछ एक्स्ट्रा नहीं बता सकती हूँ। अब यहाँ पे जो भी लिखा है इनके फैक्ट्स एंड फिगर्स ही है। ये इस लेसन में आज के डेट में पूरे फैक्ट्स हम लोग पढ़ने वाले हैं, आपको रट्टा मारना होगा, कोई भी चीज़ समझने वाले लायक है ही नहीं, ठीक है।
तो इस सारे लेसन्स में आप लोग बोलते हैं कि मैम आप कुछ समझाते नहीं हो, तो मैं क्या ही समझाऊँ, ये पूरे फैक्ट्स है, जो जो इंपॉर्टेंट है मैं बस वो आप लोग को बता सकती हूँ कि इंपॉर्टेंट है, तो इस पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा। अब ये नाइन्थ जो वर्ल्ड पैंगोलिन डे हुआ था मध्य प्रदेश फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने, तो उन्होंने पहली बार ये अनाउंस करी है कि सक्सेसफुल रेडियो टैगिंग हो चुकी है इंडिया के पैंगोलिन का। तो दो रेस्क्यू एनिमल्स भी है जिनको रेडियो टैग किया गया है और रिलीज़ किया गया है सतपुरा टाइगर रिजर्व्स में सिक्स मंथ पहले ही। तो पेंगुइन पेंगोलिन्स जो है ना, ये most trafficked wild life species थी वर्ल्ड में और साइट्स के अपेंडिक्स वन में थी। कॉमनली इनको स्केली एंटीथर्ड्स कहते हैं, टूथलेस एनिमल है, दांत नहीं है और साथ ही साथ जो है अब ये मेन कॉज हो चुकी है डिसअपियरेंस का। तो ओनली मैमल है होली कवर्ड इन स्केल, एक स्केल में कवर्ड है। आउट ऑफ एट स्पेसीज जो पैंगोलिन की है, तो इंडियन पैंगोलिन और जो चाइनीज़ पैंगोलिन है वो इंडिया में पाई जाती है, ठीक है। अब जो चाइनीज़ पैंगोलिन है वो नॉर्थ ईस्ट रीजन वाले में पाई जाती है, इंडियन पैंगोलिन जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, यानी कि पूरे इंडिया में ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, एक्सेप्ट कहाँ नहीं है तो एक्सट्रीम एरिड जोन में नहीं है, हिमालय में नहीं है और नॉर्थ ईस्ट में इंडियन वाले नहीं है। नॉर्थ ईस्ट में आपको चाइनीज़ वाले जो पैंगोलिन है वो देखने को मिलेंगे। मेजर थ्रेट अगर हम लोग पैंगोलिन की बात करें तो यहाँ पे हंटिंग पोचिंग है, लोकल लोकल जो कंजप्टिव यूज़ है उसके लिए है, जैसे कि ट्रेडिशनल मेडिसिन वगैरह प्रोटीन सोर्स के लिए इसको मारा जाता है। जो इंडियन पैंगोलिन है ना, ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में है और वहीं अगर चाइनीज़ पैंगोलिन की बात करें तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज में है। तो काफ़ी ज़्यादा इनकी जो है स्थिति आज के डेट में ख़राब है, इनकी नंबर ऑफ पॉपुलेशन कम होती जा रही है। वहीं अगर लार्जेस्ट सबटेरेनियन फिश की बात करूँ तो यहाँ पे क्या है कि वर्ल्ड की लार्जेस्ट है, सबटेरेनियन है और ये कहाँ है तो ये अर्थ सरफेस के ही अंडर में है। तो फिश है जो कि रिसेंटली यहाँ पे देखने को मिला है रिमोट फॉरेस्टेड एरिया के केव में, जो कि मेघालय की जयंतिया हिल है, 40 सेंटीमीटर लॉन्ग है और 5 टाइम्स जो है ये आपको देखने को मिलेगा मीन लेंथ है सारे नोन सबटेरेन फिश का। ये ऑलमोस्ट ब्लाइंड स्पीसीज है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। सबटेरेन इकोसिस्टम जो है एक इसको कंसीडर किया जाता है कि एक्सट्रीम है, हाई स्ट्रेस इन्वायरमेंट है जिसमें कि डार्कनेस है, ट्रंकेटेड फूड वेब है और फूड स्कार्सिटी है, तो ये सारी चीज़ों से ये डिफाइन होती है। अब यहाँ पे फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, तो ये बुलबुल के बारे में थोड़ा देख लीजिए क्योंकि ये आपकी स्टेट बर्ड ऑफ गोवा है, तो इसलिए भी ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंडेमिक है, सदर्न पेनिनसुला इंडिया में ही ये मिलती है। साथ ही यहाँ पे ये जो बर्ड है ना, इसको प्रेफर किया गया है हैबिटाट जैसे कि rocky, scrub, covered covered hill, mostly कहाँ तो ईस्टर्न घाट में, साथ ही सेंट्रल पेनिनसुला इंडिया में और कुछ प्लेसेस वेस्टर्न घाट में भी देखने को मिलेगा। ये लोकली डिस्ट्रीब्यूटेड है सदर्न आंध्र प्रदेश में, ईस्टर्न कर्नाटक, गोवा, उड़ीसा और ईस्टर्न केरला और साथ ही साथ जो है नदर्न तमिलनाडु में। इस शेड्यूल में आप देखोगे तो फोर्थ में है, फोर्थ बर्ड में है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो वाइल्ड लाइफ एक्ट है 1972 में, इसके तहत जो है स्केड्यूल फोर में है। आइए इनकी स्टेटस देखें तो ये लिस्ट कंसर्न में है, तो ध्यान रखना है, ठीक है।
फिर है हेनेगुआ हेलमिनिकोला, ओ माय गॉड, रिसर्चर्स जो है इसको भी फाउंड किए हैं और यहाँ पे इनका कोई भी माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए नहीं है। जैसे हम ह्यूमन बीइंग में स्पेसिस में डीएनए होता है ना, तो ये स्पेसिस में डीएनए नहीं है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए भी आप लोग इसको ध्यान रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है कि नॉन ऑक्सीजन ब्रीदिंग एनिमल भी है, काफ़ी यूनिक हो गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हो गया। तो नॉन ऑक्सीजन ब्रीदिंग है तो ये अलग ही बात हो गई। और ये सिर्फ ओनली नोन एनिमल है जो कि एक्सटिंक्ट हो चुकी है बिना ऑक्सीजन की कमी के कारण, यानी कि ये तो ऑक्सीजन लेती नहीं है, इनको ब्रीथ करने के लिए ऑक्सीजन का ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी ऑक्सीजन के बिना भी जो है ये ऐसे एनिमल है जो कि एक्सटिंक्ट हो गई है, तो इसको स्टार मार्क लगा देती हूँ। आसाम रूफ टर्टल है, तो ये क्या है, इसको यहाँ पे स्लाइट रूफ्ड टर्टल कहा जाता है। जैसे कछुए का आप लोग देखते हो ना कि बॉडी बड़ा हार्ड होता है, तो उसको रूफ भी समटाइम्स इनका डोनेट किया जाता है, डिनोट किया जाता है, इसलिए इनको रूफ कहा जाता है। ये ब्रह्मपुत्र मेघना ड्रेनेज में पाई जाती है आसाम वाले रीजन में, इसलिए आसाम रूफ्ड टर्टल है। आईयूसीएन कंजर्वेशन स्टेटस अगर देखें तो इंडेंजर्ड है। फिलिपाइन ईगल है, ठीक है, तो फिलिपाइन ईगल है, ये इंडेमिक है फिलीपींस की और ये वन ऑफ द वर्ल्ड की बिगेस्ट और मोस्ट पावरफुल बर्ड है, तो वेरी इंपॉर्टेंट। और साथ ही साथ पॉपुलेशन अगर देखें तो 800 ही है अब की पूरे वर्ल्ड में रह गई है। आईयूसीएन कंजर्वेशन स्टेटस जो है क्रिटिकल इंडेंजर्ड है। और थ्रेट क्या है कि इनकी जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वो डिस्ट्रक्ट हो रही है और रिलेंटलेस हंटिंग, यानी कि बहुत ही ज़्यादा इनकी हंटिंग हो रही है। फिर देखें तो गोल्ड कोटेड फंजाई इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब ये नेचुरली अकरिंग यहाँ पे स्ट्रेन है फिसेरियम ऑक्सीपोरस पोरम की है, जो कि डिस्कवर्ड किया गया है ऑस्ट्रेलिया में। ये गोल्ड कोटेड फंजाई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो फंजाई है ये अटैच्ड है गोल्ड से उनके स्ट्रैंड्स के साथ, और ये डिजॉल्व होती है प्रेसिपिटेट पार्टिकल्स है वो भी सराउंडिंग्स कैसे, तो ये ऑक्सीडेशंस के थ्रू। तो बस ध्यान रखना है इसमें कि इनका नाम क्या है, ये ध्यान रखना है, नाम नहीं ये स्ट्रेन है इसका, और ये पाई जाती है ऑस्ट्रेलिया में। साथ ही साथ यहाँ पे gold serves as a catalyst, और ये फंगस को हेल्प करती है कि वो कुछ जो यहाँ पे कार्बन फूड है उसको डाइजेस्ट कर सके, जिससे कि वो और ज़्यादा बढ़े और स्प्रेड हो तेज़ी से, और ये गोल्ड के साथ इंटरेक्ट ना करें, तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। अब है स्टेपी एल्गी, तो इसका नाम भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ये बिलीव किया जा रहा है कि second largest migratory eagle species है इंडिया की, और रिसेंटली ये आंध्र प्रदेश में देखी गई है। कंजर्वेशन, कन्वर्जन अगर देखें तो ओपन हैबिटाट जो एक्वाकल्चर, पेस्टिसाइड्स और बहुत सारे एफ्लुएंट का है, तो आज के डेट में काफ़ी थ्रेट भी हो गया है। नॉर्दर्न यूरेशिया में देखने को मिलेगा इसकी एरिया है, और ये स्ट्रेच कर रही है कहाँ से, तो ब्लैक सी कोस्ट से ईस्टर्न कजाकिस्तान और रशियन के अल्टाई हिल्स में। आईयूसीएन की कंजर्वेशन स्टेटस देखें तो इंडेंजर्ड है, ठीक है। तो इतनी तो हमारे स्पेसीज जो है वो आपका हम लोग देख लिए। अब आईयूसीएन रेड लिस्ट भी देख लेते हैं, अलग से ये रखा गया है तो काफ़ी देख लेते हैं, इसको रिवाइज कर लेते हैं। एक्सटिंक्ट का मतलब क्या होता है, क्राइटेरिया है रेड लिस्ट का। सबसे पहला है एक्सटेंट। एक्सटेंट मतलब क्या होता है, एक डेजिग्नेशन है जो कि किसी स्पेसीज को कहा जाता है अगर वो लास्ट इंडिविजुअल जो है ना उसकी मर गई हो। जैसे अभी हम लोग देखें कि लास्ट इंडिविजुअल जो है एक ही बची हुई थी, वो अगर मर गई है तो हम लोग कहते हैं कि वो इंडिविजुअल जो है, वो स्पेसीज जो है वो एक्सटिंक्ट हो गई है। उसके बाद एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड, ये भी क्राइटेरिया आता है। तो एक कैटेगरी है जिसमें कि उस स्पेसीज को रखा जाता है जहाँ पे मेंबर्स जो है ना सिर्फ एक कैप्टिव एरिया में ही सर्वाइव करते हैं या फिर आर्टिफिशियली। जैसे देखते हो ना कि किसी किसी जो स्पीसीज़ है ना वो ओपन एयर में और ओपन ENVIRONMENT में सर्वाइव नहीं कर पाते, तो उनको आर्टिफिशियली सर्वाइव कराना होता है। तो उस तरीके के जो आपके स्पीसीज़ बच गए हैं और उनको अगर हम लोग आर्टिफिशियली सर्वाइव करा रहे हैं तो उनको हम लोग कहते हैं extinct in the wild. Critically endangered, तो यहाँ पे आप लोग समझ रहे हो कि एक कैटेगरी है जिसमें कि वो स्पीसीज़ को रखा गया जो एक्सट्रीमली हाई रिस्क है, यानी कि इतना ज़्यादा हाई रिस्क है कि अब उनकी प्रजाति ख़त्म होने वाली है और यहाँ पे डिक्लाइन हो चुकी है 80 से या फिर मोर देन 90% से भी ज़्यादा अब डिक्लाइन हो चुकी है और 3 जनरेशन से भी यहाँ पे आपका ख़त्म हो चुका है और 10 ईयर तक, यानी कि 10 ईयर में यहाँ पे 80 टू 19 ईयर तक इनकी अगर पॉपुलेशन अगर ख़त्म हो गई है तो इसको हम लोग जो है ना यहाँ पे क्रिटिकली इंडेंजर्ड कह रहे हैं। और करंट पॉपुलेशन कितना है तो यहाँ पे आपका लेस देन 50 इंडिविजुअल होगा, तो उस तरीके के स्पेसीज को क्रिटिकली इंडेंजर्ड कहते हैं। इंडेंजर्ड कहने का मतलब है कि वो सारे स्पेसीज जो कि एक हाई रिस्क है कि अब एक्सटेंड होने वाले हैं और बहुत तेज़ी तरीके से डिक्लाइन हो रहे हैं, 50 या फिर 70% तक डिक्लाइन हो चुके हैं लास्ट 10 ईयर्स में, और उनकी जो करंट पॉपुलेशन है वो अगर 250 इंडिविजुअल से भी कम है तो उनको हम लोग जो है यहाँ पे इंडेंजर्ड कहते हैं। क्रिटिकली इंडेंजर्ड में 50 इंडिविजुअल है, वहीं अगर 200 प्लस कर दोगे तो इंडेंजर्ड में 250 इंडिविजुअल हो जाएगी। वल्नरेबल की बात करूँ तो वल्नरेबल में क्या है कि एक कैटेगरी है जहाँ पे स्पेसीज जो है ना एक हाई रिस्क है कि वो एक्सटेंड हो जाएगी, लेकिन ये तेज़ी से इसकी पॉपुलेशन भी डिक्लाइन हो रही है, 30 से या फिर मोर देन 50% से भी ज़्यादा जो है लास्ट 10 ईयर्स में इसकी जो पॉपुलेशन है वो डिक्लाइन हो गई है। एक करंट पॉपुलेशन साइज़ अगर देखें तो ये लेस देन 1000 है, यानी कि 1000 स्पेसीज अगर बची हुई है तो उसको वल्नरेबल कहेंगे। नियर थ्रेटेंड है, यानी कि एक डेजिग्नेशन दिया गया है, क्लोज है कि थ्रेटेंड होने वाली है, it means कि वल्नरेबल या फिर आपका इंडेंजर्ड, ये सारी कैटेगरी में आने वाली है। तो इस तरीके का आपका जो है यहाँ पे क्लोज है कि अब यहाँ पे इसकी भी प्रजाति खत्म होने वाली है। लिस्ट कंसर्न यानी कि एक कैटेगरी है जिसमें कि स्पेसीज को जो है ना काफ़ी एबंडेंट है और केयरफुल असेसमेंट के बाद ये बताया जाता है कि इसकी जो है ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है। डेटा डेफिशिएंट यानी कि डेटा की कमी है, एक कंडीशन जो कि अप्लाई किया जाता है किसी स्पेसीज में, अगर उस स्पेसीज की प्रॉपर डेटा नहीं मिल पाती है तो उसको हम लोग डेटा डेफिशिएंट के कैटेगरी में डाल देते हैं। नॉट एवेल्यूएटेड यानी कि कैटेगरी है जो कि यूज़ किया जाता है किसी स्पीसीज़ के लिए कि अगर उनको जो है अभी तक असेस ही नहीं किया गया, यानी कि उस तरीके के स्पीसीज़ को अभी तक आईयूसीएन के द्वारा देखा ही नहीं गया है कि उनकी नंबर ऑफ पॉपुलेशन कितना है, तो उसको हम लोग नॉट एवेल्यूएटेड के कैटेगरी में डाल देते हैं, ठीक है।
तो अब हम लोग इसको भी नहीं छोड़ते, जब हम लोग पूरा समझ ही गए कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड, वल्नरेबल किसको कह रहे हैं, क्लियर होगा, हो गया होगा आपकी कंसेप्ट। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं, एक लिस्ट बहुत अच्छे से तैयार किया गया कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पेसीज कौन-कौन सी है इंडिया में। तो मैमल्स की कैटेगरी में देखते हैं, सबसे पहले यहाँ पे श्रू है, अंडमान वाइट, अ, टूटेड श्रू है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। रैट है जो कि लार्ज रॉक रैट है, स्क्वेरल है, अ, गिलहरी, गिलहरी है ना, हाँ, नामदफा फ्लाइंग स्क्वेरल है, उड़ती हुई गिलहरी है। साइवेट है, मालाबार साइवेट है, राइनोसेरस है, सुमात्रन राइनो-, राइनोसेरस, और यहाँ पे आपके जावान, अ, जावा की जो राइनोसेरस है वो है। तो ये सब मैमल्स है जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। बर्ड में अगर देखें तो माइग्रेटरी स्पीसीज में ये सारे नाम हैं, तो सिबेरियन क्रेन आप लोग याद रख सकते हो। नॉन माइग्रेटरी स्पीसीज में अगर हम लोग देखें, माइग्रेटरी स्पीसीज कहने का मतलब है कि दूसरे कंट्री से उड़ के जो हमारे कंट्री में आए वो, या फिर जो हमारे कंट्री के है अगर नॉन माइग्रेटरी स्पीसीज में देखें तो वाइट बिलेड हेरॉन है। ग्रासलैंड स्पीसीज देखें यानी कि बर्ड्स जो ग्रासलैंड वाले एरिया में रहती है, तो ये है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और साथ ही साथ जेडॉन कोर्सर और बंगाल फ्लोरिकन भी याद रखना है। वल्चर की बात करूं जिसको गिद्ध कहते हैं तो इंडियन वल्चर है, रेड हेडेड वल्चर है, स्लेंडर बिल्ड वल्चर है, वाइट बैक्ड वल्चर है। तो ये सारी वल्चर है, जितनी भी वल्चर है हमारे यहाँ क्रिटिकली इंडेंजर्ड ही है। यूपी गवर्नमेंट जो है एक स्टेट फर्स्ट वल्चर और, अ, कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर भी यहाँ पे बनाई है। जताया कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर वो, अ, कहाँ है, महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट में यूपी में। जतायु कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर जो देखे वो पि-, अ, पिंजौर में है, हरियाणा में, और ये फर्स्ट कंजर्वेशन सेंटर है हमारे कंट्री में। दूसरी अगर देख लूँ तो यहाँ पे हिमालय, हिमालय की कोयल है और यहाँ पे पिंक हेडेड डक भी है जो कि बर्ड्स में यहाँ पे आपके इंक्लूड है। रेप्टाइल अगर देखें तो ये क्रोकोडिलियन है, घड़ियाल है जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। टटल की बात करूँ तो बहुत सारे टटल है जो कि आज के डेट में हमारे यहाँ जो है, अ, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, तो लगभग आप लोग सबको ही देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपकी वो वाली टटल नहीं है, अ, ऑलिव रिडले टटल नहीं है। ओके, एम्फीबियन की बात करूँ तो यहाँ पे बहुत सारे फ्रॉग है, यानी कि इतना तो ये रटना नहीं है आपको। अ, टोड की बात करूँ तो टाइगर टोड है, तो इतना आप लोग को रटना नहीं है और रट भी नहीं पाओगे। फिशेस की बात करूँ तो यहाँ पे शार्क है, पौंडीचेरी शार्क और गैंगेस शार्क, तो ये आपका जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। शॉफिश अगर देखें तो लार्ज टूथ शॉफिश है, लॉन्ग कॉम शॉफिश है, तो ये सब है। कोरल की बात करूँ तो फायर कोरल है, और साथ ही स्पाइडर की बात करूँ तो रामेश्वरम जो ऑर्नामेंटल है और रामेश्वरम जो पैरासूट स्पाइडर है वो है यहाँ पे। रिसेंट चेंजेस अगर हम लोग आई यू सी एन के रेड लिस्ट में देखें, यानी कि पहले जिसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड में रखा गया था लेकिन अब उसकी पॉपुलेशन बढ़ गई है तो उसको हम लोग जो है उसकी क्राइटेरिया चेंज कर देते हैं। जैसे पिग्मी हॉग है तो पिग्मी हॉग ये भी पूछा गया, तो पहले ये क्रिटिकली, अ, इंडेंजर्ड थी लेकिन अब ये इंडेंजर्ड में आ गई है। यहाँ पे कोंडाना रैट है तो ये पहले क्रिटिकली इंडेंजर्ड थी लेकिन अब ये इंडेंजर्ड में आ गई है, यानी कि इनकी पॉपुलेशन जो है 50 थी लेकिन अब कितना हो गया है, अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि 250 आ चुकी है। ठीक है, वल्नरेबल कितना होता है 1000, तो ये आपको नंबर याद रखना है। फॉरेस्ट ऑलेट देखें तो यहाँ पे जो है ये भी इंडेंजर्ड में चली गई है। साथ ही यहाँ पे आपका जो है लेदर बैक टर्टल है तो ये आपकी वल्नरेबल हो गई है। साथ ही नाइफ टूथ सॉफिस है ये आपकी इंडेंजर्ड हो गई है। ठीक है, तो इतना आप लोग को ध्यान रखना है, एक बार आप लोग जो है ना एक दो बार आप लोग देख लो तो शायद आप लोग के माइंड में ये फिक्स हो जाए। ठीक है, अब ये तो पूरा फैक्ट वाला रीजन था। अब है यहाँ पे फॉरेस्ट।
तो फैक्ट्स, इतना ज़्यादा फैक्ट्स देखते देखते ना थोड़ा सा मूड जो है आप लोग की यहाँ पे <laughs> बर्स्ट हो गई होगी, है कि नहीं। तो इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल के साथ, नेक्स्ट आर्टिकल नेक्स्ट लेसन के साथ। तो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश भी रहेगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगेगा पढ़ने में। आज हम लोग की जो सेशन हो गई थोड़ी बोरिंग, क्योंकि इसमें सिर्फ रट्टू चीज़ें हैं, रट्टा मारना है और आप लोग इसको किसी भी तरीके से रट लीजिए, घोंट लीजिए, चाय में मिला के पी लीजिए। मैं तो बस यही सारी चीज़ें बोलने वाली हूँ, ठीक है। तो आज करती हूँ यहीं पे एंड। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे फॉरेस्ट के साथ। आज हो गई लेसन थोड़ी बोरिंग, तो अब मुझे भी मन नहीं कर रहा है कि मैं आगे जो है इसको आप लोग को पढ़ाऊँ, क्योंकि आप लोगों भी मन नहीं कर रहा होगा। तो चलिए नेक्स्ट में हम लोग फ्रेश स्टार्ट करेंगे। आज के लिए बस इतना है। अगर आपको ये लेसन अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और फिर भी कोई डाउट कोई सजेशन है तो don't forget to comment and make sure कि आपने जो है सब्सक्राइब कर लिया है। Thank you.